कॉंग्रेस आपकी संपत्ती भी छिनना चाहती हैं कॉंग्रेस एक्सरे कराने वाली एक्सरे मालूम है नहीं उनके नेता बोल रहे हैं एक्सरे करेंगे और आपके लोकर में क्या पड़ा है वो खोच के निकालेंगे आपके घर में क्या पड़ा है वो खोच के निकालेंगे अगर माताओं बेहनों ने थोड़ी पूंजी बचाई होगी और अनाज के डिब्बे में रखती हैं तो एक्सरे करके वो भी खोच के निकालेंगे लोकर में रखे आपके गहने हो महिलाओं का मंगल सूत्र हो कॉंग्रेस सब कुछ खोजने में लगेगी और फिर कहती हैं हम इसे छीन लेंगे और फिर उसको बांट देंगे कि आपको यह मंजूर है क्या है कि मुझे पूरी ताकत से बताईए अगर मेरा विशसमात्ते हो तो यह आपको मंजूराइं क्या है आपके पास अगर एक गर गाउं में है और एक गर आपने शहर में ले लिया दो गर है तो एक गर कॉंग्रेस ले लेगी कॉंग्रेस की सरकार ले लेगी अगर आपको पास दो गाड़ी है तो एक गाड़ी कॉंग्रेस की सरकार ले लेगी ये उन्हें ने गोसित किया है क्या आपको ये मंजूर है क्या ये करने देंगे क्या आपसे ये सब कुछ शीनकार कॉंग्रेस अपने वोट बैंक को देना चाहती है साथियों इतना ही नहीं कॉंग्रेस ने तो आज एक और पत्ता खोल दिया है उनका हिडन एजंडा बहार आया है आज उन्होंने कहा है inheritance tax यानी विरासत में भी अब आप देखिए हमारे देश में तो दादा दादी नाना नानी भी कुछ बचा के रखते हैं खुद कभी उसका खर्चा नहीं करते हैं क्यों उनके मन में रहता है पोता पोती बड़े होंगे ना उनकी शादी में काम आएगा नाती बड़ा होगा तो उसके काम आएगा वो संपत्ती को बचाते हैं अना आप सनाप खर्चा मोज मजा में नहीं करते हैं बड़ी मेहनत करके मुसीबतों को जेल करके जो संपत्ती आपने बचाई है ना आपने पुर्वजों ने जो संपत्ती बचाई है जो आपको मिली है अब यह कॉंग्रेस कहती है कि आप अपने संतानों को वो संपत्ती नहीं दे करते हैं उस पर भी कॉंग्रेस टैक्स लगा करके लूट लेगी यह आपकल पना कर सकते हैं कि कॉंग्रेस है भारत के सामाजिक मुल्यो के भारत के समाज की भावन्यों से कितना कट चुकी है कॉंग्रेस को भारत के पारिवारी मुल्यों तक का अंदाजा नहीं रहा है गर के बड़े बुजुर्ग जीवन भर कुछ न कुछ जोड़ते हैं ताकि अगली पीडियों को देंगे पोती नाती को देंगे और यही हमारे देश की पनपरा है स्वभाव है संस्कृती है हम भारती यह जरूरत है के हिसाब से खर्च करते हैं पैसे बचाने की कोशिज करते हैं कॉंग्रेस पीडि दर पीडि चलने वाली इस बचत पर भी इस संपत्ति पर भी उसकी नजरें हैं लूटना चाहती है यानि कॉंग्रेस का मंत्र है कॉंग्रेस का मंत्र है यह याद रखना गर-गर पहुँचाना मेरी बात पहुँचाओंगे गर-गर मेरी बात गर-गर पहुँचाओंगे कॉंग्रेस का मंत्र है कॉंग्रेस की लूट जिन्दकी के साथ भी लूट और जिन्दकी के बाद भी लूट